तो अगर दोस्तों आपका भी Amazon Alexa कनेक्ट नहीं हो पा रहा है तो आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीट एंड तक देख लीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ बताने वाला हूँ कि आपने इसको कैसे जो है कनेक्ट करना है और किन बातों का आपने ध्यान रखना है। तो मेरा नाम है अमनदीप एंड वीडियो को कर लेते हैं दोस्तों शुरू। यहाँ पर दोस्तों क्या करेंगे, सबसे पहले इसको कनेक्ट करने के लिए आप यहाँ पर इस बटन को लगभग तीन से चार सेकंड के लिए प्रेस करके रखेंगे। जब आप प्रेस करके रखेंगे तो ये जो yellow light होगा, ये जो येलो लाइट होगा सिर्फ आपको जो ब्लिंक होना शुरू हो जाएगा, ठीक है।
This device is ready for setup. Just install the Alexa app and follow the instructions.
जब ये ब्लिंक होना शुरू हो जाएगा तो आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में Amazon Alexa ऐप को डाउनलोड डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों जब आप इसे पहली बार ओपन करोगे तो यहाँ पर अकाउंट वगैरह आपको डालना पड़ेगा। जो भी अमेज़न पे आप यूज करते हो शॉपिंग वगैरह के लिए, वही अकाउंट आप यहाँ पर भी डाल सकते हो। डालने के बाद दोस्तों सिंपली फिर साइन इन हो जाएगा। साइन इन होने के बाद आप यहाँ पर मोर पर क्लिक करेंगे। मोर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर I agree कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक बार बैक करता हूँ, मैं शुरू से आपको बता देता हूँ, कन्फ्यूजन नहीं करने वाला मैं आपको। तो यहाँ पर एक बार अलेक्सा में जाएंगे तो आपके पास यहाँ पर मोर का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे एंड ऐड ए device पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अमेज़न इको मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा echo dot, यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अभी बोल रहा है ये कि ये जो येलो लाइट है वो ब्लिंक होनी चाहिए, जैसे कि ये वाली हो रही है, ठीक है। तो येलो लाइट को ब्लिंक होने देना है एंड आपने मेक श्योर करना है कि आपके फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन हो, ठीक है। एंड wifi भी आपको देना पड़ेगा, मतलब किसी और फ़ोन से आप हॉटस्पॉट वगैरह भी ऑन करके काम चला सकते हो अगर आपके घर पर wifi अवेलेबल नहीं है। लोकेशन, ब्लूटूथ एंड wifi तीनों चीज़ें आपकी ऑन होनी चाहिए। ऑन होने के बाद आप यहाँ पर येस बटन पर क्लिक करेंगे। येस बटन पर क्लिक करने के बाद ये सर्च करने लग जाएगा। अभी आपको एक और चीज़ बताऊंगा जिसके कारण ये आपको प्रॉब्लम बार बार आता है, ठीक है। तो क्या होता है दोस्तों वो भी मैं आपको बताता हूँ। अभी ये सर्च कर रहा है, ठीक है। सर्च करने के बाद हमारे पास ये device आ जाएगा। अभी थोड़ा टाइम लगेगा तो मैं देख लेता हूँ मेरा ब्लूटूथ ऑन है बिल्कुल। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा टाइम लग जाता है इस प्रोसेस में, कभी-कभी तो एक सेकंड में हो जाता है और कभी-कभी एक मिनट तक भी लग सकता है। तो हम यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेते हैं। अभी दोस्तों ये कनेक्ट नहीं हुआ था, क्यों नहीं कनेक्ट हो रहा वो मैं आपको बताता हूँ। क्या होता है दोस्तों, जैसे आप अपने फ़ोन के wifi में आते हो तो wifi में जैसे जाते हो तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं wifi में जाता हूँ। अभी दोस्तों यहाँ पर मैं सेटिंग में जाता हूँ। अभी कभी भी आपको 5G network के साथ इसको पेयर नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि ये जो है ना 2.4 गीगाहर्ट्ज़ के जो ब्रॉडबैंड होते हैं, जो बैंड होते हैं, उनको ही सपोर्ट करता है। अभी ये 5G connect है, इसके कारण ये सपोर्ट नहीं कर रहा, ठीक है। अगर यही मैं अपना टू, टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ जो wifi होता है, अगर आपके घर में लगा होगा तो आपको पता होगा, तो अगर इसको कनेक्ट करूँगा तो फिर ये आसानी से कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं ट्राई करता हूँ, येस पर क्लिक करता हूँ। तो अभी दोस्तों ये पेयर मोड में है।
तो यहाँ पर थोड़ा टाइम लग जाएगा फिर से एंड अभी डेफिनेटली कनेक्ट हो जाएगा। मैं आपका यहाँ पर टाइम वेस्ट नहीं करने वाला, आप एक बार ट्राई कीजिएगा, हंड्रेड परसेंट कनेक्ट हो जाएगा।